गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम ई की मात्रा के बारे में पढ़ेंगे। ई की मात्रा के ज्ञान से पहले हमें स्वर और व्यंजनों के बारे में ज्ञान होना चाहिए। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर स्वर हैं। स्वर हम किसे कहते हैं? स्वर अ से अह तक होते हैं, जिनकी संख्या तेरह होती है। व्यंजन क से ज्ञ तक होते हैं, जिनकी संख्या तैतीस होती है। स्वर, स्वरों की अपनी मात्राएं होती हैं, जैसे यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है अ। अ को छोड़कर के बाकी सभी स्वर की मात्राएं होती हैं। अ की कोई मात्रा नहीं होती है, आ की मात्रा होती है, इ की मात्रा होती है, ई की भी मात्रा होती है। बाकी सभी व्यंजनों की मात्राएं होती हैं। आज हम जो सीखने वाले हैं वो हम ई की मात्रा के बारे में सीखने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको ई और ई में की प्रोनाउंसिएशन आनी चाहिए। इसका मतलब हमें इसको बोलना आना चाहिए। अगर आपको ये सही तरीके से बोलना आता है तो आप इसकी मात्राओं के ज्ञान को भी बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ई, हम इसको ई बोलते हैं और इसको ई बोलते हैं। तो ई की जो साउंड होती है, जो इसकी आवाज़ होती है, वो बिल्कुल हल्की होती है और ई की जो साउंड होती है वो बहुत ही लंबी होती है। इन दोनों मात्राओं का यही एक पहचान होता है कि हम इसे, इनकी पहचान हल्की, ई की मात्रा की पहचान हल्की होती है और ई की मात्रा की पहचान लंबी होती है। सबसे पहले हमें इन्हें, इनका प्रोनाउंसिएशन करना है, उसके बाद हम मात्रा के बारे में सीखेंगे। इसे हम बोलते हैं ई और इसे हम बोलते हैं ई, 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 ई। अगर अब आपको इसका ज्ञान है तो आप मात्राओं को बहुत आसानी से सीख जाएंगे। अब हम ई की मात्रा को व्यंजनों के साथ लगा करके बोलना सीखेंगे। कि जब हम क को ई की मात्रा लगाते हैं तो उसकी आवाज़ कुछ इस प्रकार से होती है। खी, खी, गी, घी, णी, ची, छी, जी, झी, टी, ठी, डी, ढी, णी, ति, थी, दि, धि, नी, पी, फी, बी, भी, मी, यी, रि, ली, वी, क्षि, क्षी, सी, हि, क्षी, त्रि, गी। जब हमने इन व्यंजनों को व्यंजनों के साथ इस मात्रा को लगाया तो इसकी आवाज़ बिल्कुल हल्की निकलती है। और जब हम ई की मात्रा को व्यंजन के साथ लगा करके बोलते हैं तो वहाँ पर इसकी पहचान हम इस प्रकार से कर सकते हैं कि इसकी जो आवाज़ है वो बिल्कुल हल्की है। जैसे अगर हम लोग इस ल व्यंजन को के साथ ई की मात्रा को बोल रहे हैं तो ली, ठ व्यंजन के साथ बोल रहे हैं, ठी, ग व्यंजन के साथ बोल रहे हैं, गी, क व्यंजन के साथ बोल रहे हैं, की। जब भी हम किसी भी शब्द का उच्चारण करते हैं तो उच्चारण के समय हमें सबसे पहले मात्राओं को ध्यान में रखना है कि ये मात्रा किसकी है, इसकी आवाज़ किस प्रकार निकलती है। दूसरा, हमें सबसे पहले मात्रा के साथ व्यंजन को मिला करके बोलना है। जैसे द के साथ ई मिलाकर के साथ में बोलेंगे दी न दिन, पि न पिन, बी न बिन, गी न गिन, ति न तिन, अ वि अवि, दि ल दिल, बी ल बिल, हि ल हिल, खि ल खिल, ति ल तिल, र वि रवि, दि ला दिला, मि ला मिला, हि ला हिला, खि ला खिला, पि ला पिला, छ वि छवि, प हि या पहिया, चि ड़ी या चिड़िया चिड़िया, टी की या टिकिया, ध नि या धनिया, बी टी या बिटिया, क वि कवि, क वि कवि। इस प्रकार हमने मात्रा को साथ में मिला करके पठन अभ्यास करना है।
ई की मात्रा वाले शब्दों से बने हुए वाक्य। अब हम वाक्यों का पठन अभ्यास करेंगे। वाक्यों का पठन अभ्यास भी हम उसी प्रकार से करेंगे जिस प्रकार से हमने शब्द बनाए। शब्दों से ही वाक्य बनते हैं और ये जो सभी वाक्य आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सब ई की मात्रा के वाक्य हैं। चलिए हम इसका पठन अभ्यास करते हैं। र, वि, रवि, उ, ठ, उठ। ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है, ये एक पूर्ण विराम होता है। पूर्ण विराम का अर्थ होता है हमारा वाक्य वहाँ पर खत्म हुआ। रवि उठ, दी न दिन, निकल निकल आया, दिया दिया, जला जला, माता माता, पिता पिता, का कहना कहना, मान, सरिता सरिता, किताब किताब, पढ़ पढ़, हिसाब हिसाब, लिख लिख, दस दस, तक तक, गिन कर गिनकर, लिख लिख। जैसे आपके पास ये बड़ा वाला व्यंजन है, बड़ा शब्द है, इसे आप आधा आधा कर कर भी पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आप इसे पढ़ेंगे गी न गिन, कर कर, गिन कर, लिख। ही ना हिना, बा जा र बाजार, जा, कवि कवि, की कविता कविता गा। आज आज, विपिन विपिन आया, नारियल नारियल, धनिया धनिया, व किश किश, मिश मिश लाया, रवि रवि, इधर इधर आ, तिलक तिलक लगा लगा, हरी हरी, गिलास गिलास, पकड़ पकड़, हरी गिलास पकड़। शब्दों को जोड़कर लिखें। आपका जो प्रश्न है वो है शब्दों को जोड़कर लिखना। सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, यहाँ मात्रा लगी हुई है ई की, ह र न। आप इसे साथ में बोलेंगे ही र न, ही र न, हिरन। अगला है ब आ बा, आप लिखेंगे ब आ री श, बारिश। द के साथ ई मिला करके बोलिए दी, दी न, दिन। अगला बोलिए ग ई गी, ल, आ, स, गिलास। त, की, या, तकिया। बी, ल, बिल। पी, ला, पिला पिला। क, वी, कवि। अगला प्रश्न है, चित्र पहचान कर नाम लिखो। आपको सबसे पहले चित्र को देखना है, चित्र किस चीज़ का है, उसके बाद आप इसका नाम लिखेंगे। चित्र है गिलास, तो आप यहाँ लिखेंगे गी ला स, गिलास। दी ल दिल, दी या दिया, की ता ब किताब। अगला जो प्रश्न है उसमें ई की मात्रा लगाकर नए शब्द बनाने हैं। जिस प्रकार आप देख रहे हैं बीच में यहाँ पर ई की मात्रा दी है, ई द द द द, यहाँ दिया है शा या ल न। इन्हीं शब्दों से मिलाकर के आपने एक नया शब्द बनाना है, जैसे द द ई दी शा दिशा, द ई या दिया। आपका जो दूसरा शब्द बनेगा वो बनेगा दी या दिया। द ई दी ल दिल, दी ल दिल। द ई दी न दिन, दिन। की मात्रा का प्रयोग करके शब्दों को सही कीजिए। ये जो आपके पास शब्द दिए हैं आपको इन्हें सही करके लिखना है। इन पर ई की मात्रा लगाकर एक नया शब्द बनाना है, जैसे र व रव, लेकिन आपको इससे एक नया शब्द बनेगा। ये लिखा है रव, लेकिन आपको इसे ई की मात्रा लगा करके बनाना है, तो ये बनेगा र वी रवि। ह र न हरन, हरन ही र न हिरन। न क ल नकल, नि क ल निकल। ट क ट टकट। आपको ई की साउंड लगा करके एक नया शब्द बनाना है, तो नया शब्द बनेगा टी क ट टिकट। शनवार शनवार, तो आपको इसको नया शब्द बनाना है श नि वा र। र व वार रविवार। आपको नया शब्द बनाना है र वि वा र। द न दन, दी न दिन, द ल दल, दी ल दिल, त ल तल, ति ल तिल, व मान वमान, वि मा न विमान। चित्र को देखकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर आपको चित्र दिखाई दे रहा है, आपको इस चित्र का नाम लिखना है। र वि रवि डैश बजा। रवि गिटार बजा। ही ना हिना की ता ब किताब पढ़। अ वी अवी नारियल ला। चिड़िया चिड़िया आई। चित्र देख करके शब्द पूरे करो। किताब किताब। अगला चित्र है साइकिल। साई की ल। बारिश। किसान। गिलास। नीब निब। शब्दों को पूरा करना है। आपने कोई एक व्यंजन लगा करके आपने इन शब्दों को पूरा किया। अब आप इसको एक बार फिर से पढ़ेंगे। किताब, साइकिल, बारिश, कि, किसान, गिलास, निब।